Hi guys, myself Seema Sheljanand. Thanks to come to my channel SCI BASICS. In this video I will discuss about mechanism of muscle contraction. बच्चों ये पार्ट टू होगा। पार्ट वन में हम already ultra structure of muscles in detail अच्छे से तीनों मसल्स के बारे में डायग्राम भी देखे, फ्लो चार्ट भी देखे और इम्पोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स भी देखे और इंट्रोडक्शन भी देखे हैं। ये है आपका Mechanism of Muscle Contraction. ज़्यादा चांसेस है कि ultra structure of muscles and its contraction में आपका यही पोर्शन क्वेश्चन आए, Mechanism of Muscle Contraction. तो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, मैं बिल्कुल भी इसे कम्प्लेक्स नहीं करते हुए जितना सिंपलेस्ट वे में एक्सप्लेन करने की कर सकती थी मैंने किया है। ठीक है, तो क्या होता है Mechanism of Muscle Contraction में क्या होता है? To explain mechanism of muscle contraction following theories have been proposed. वैसे तो बहुत सारे थ्योरी दिए गए हैं, लेकिन मैं यहाँ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थ्योरी है वो है स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी और मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी भी है, तो इसलिए मैंने इसी को यहाँ एक्सप्लेन किया है। Proposed by H E Huxley and J Hansen in 1954। इन्होंने क्या कहा था? Reported that during muscle contraction thin myofilament slide inward towards H zone. अभी हम डायग्राम से भी आपको शो करने वाले हैं। Causing sarcomere to shorten. Main important जो कीवर्ड है वो अगर मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है तो सार्कोमियर कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है। अब सार्कोमियर क्या होता है, मायोफिलामेंट क्या होता है, ये सब कुछ अभी हम डायग्राम के हेल्प से देखेंगे। However length of thick and thin filament do not change, जबकि आपका थिक और थिन फिलामेंट चेंज नहीं होता है। थिक फिलामेंट आपको मायोस-, मायोसिन होता है और थिन फिलामेंट आपका एक्टिन होता है। ये एक रफ डायग्राम है जिसमें आपको मैंने एच डिस्क, ये है आपका एच डिस्क और ये है एच जोन और ये अगेन एच डिस्क। यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा एक सार्कोमियर कहलाता है। ये पोर्शन आपका मायोसिन है। Myosin, M for myosin, M for मोटा, मोटा है इस वजह से ये थिक है। और ये वाला जो रीजन है वो है आपका एक्टिन फिलामेंट। ये आपको ब्लैक से एक्टिन फिलामेंट शो हो रहा है और ये जो ग्रीन वाला मोटा वाला पोर्शन है बीच में वो क्या है, मायोसिन फिलामेंट है। तो जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये सार्कोमियर आपको यहाँ पास आ जाता है, ठीक है। बाकी ये जो एक्टिन, एक्टिन और मायोसिन का जो लेंथ है वो नहीं चेंज होता है। यहाँ देखिए मायोसिन में आपको क्या पाया जाता है, ए बैंड और एच जोन पाया जाता है और एक्टिन में आपको आई बैंड और एच डिस्क पाया जाता है। ये मसल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। यहाँ देखिए सार्कोमियर का लेंथ ऊपर देखिए कहाँ से कहाँ तक था, यहाँ देखिए ये यहाँ से लेके यहाँ तक है आपका सार्कोमियर का लेंथ। लेकिन जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये देखिए इस वाले डायग्राम में आपको अच्छे से एक्सप्लेन हो रहा है, दोनों का डिफरेंस देखिए। ये वाला जो आपका एक्टिन वाला पोर्शन है ये पास आ रहा है, और ये है मायोसिन। मायोसिन नहीं हिलता है, मोटा जो हाथी आलसी होता है, जो भी मोटा आदमी होता है वो आलसी होता है, वो हिलना नहीं चाहता है। तो मायोसिन अपने जगह पे ही होता है, रहता है, बस सिर्फ क्या होता है एक्टिन थोड़ा पास आ जाता है, लेकिन लेंथ दोनों का सेम ही रहता है एक्टिन और मायोसिन का। अब देखिए ये यही है थ्योरी मसल कॉन्ट्रैक्शन की। अब देखिए ये डायग्राम की हेल्प से हम समझाते हैं। ये क्या है आपका मसल फाइबर्स है, ठीक है। ये क्या है आपका, ये वाला रीजन मसल फाइबर्स है, ये टेंडन वाला रीजन है, ये आपका होल मसल है। अगर इस मसल को जूम किया जाता है तो ये क्या चीज़ का बना होता है, ये आपका मसल फाइबर से बना होता है। ये वाला रीजन देखिए इस तरह से मसल फाइबर्स का बना होता है। Whole muscle consist of muscle fibres. अब ये मसल फाइबर्स अगर इसमें से एक आइसोलेटेड एक पोर्शन सिर्फ देखिए यहाँ इस एक पोर्शन को अगर हम जूम आउट करते हैं तो आपको ऐसा दिखता है, isolated myofibril. Each muscle fibre is made up of striated myofibrils. उसके बाद इस मायोफाइब्रिल में जब इसको और जूम करते हैं तो क्या हमें दिखता है, यहाँ देखिए ये आपको मोटा वाला रीजन यहाँ से लेके यहाँ तक आपको ए बैंड दिख रहा है और इस ए बैंड के बीच में आपको क्या शो हो रहा है, एच जोन, ठीक है। ये दूसरा आपका है ए बैंड, इसके बीच में भी क्या दिख रहा है, एच जोन दिख रहा है। और यहाँ से यहाँ तक ये जो वाइट पोर्शन आपको शो हो रहा है ये है आपका आई बैंड, और इसी आई बैंड के बीच में आपका क्या है, जेड लाइन, ठीक है। ये है diagrammatic presentation, means appearance of myofibril under polarised light, यही अरेंजमेंट है। तो जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये, ये वाला रीजन आपका मायोसिन है और ये वाला रीजन आपका एक्टिन है। तो यही मायोसिन बिल्कुल अपने जगह पर ही रहता है, एक्टिन थोड़ा पास आ जाता है, लेकिन लेंथ दोनों का एक्टिन और मायोसिन का वो चेंज नहीं होता है, सिर्फ पास आ जाता है। पास आता है तो उस वजह से मसल कॉन्ट्रैक्ट करता है। एग्जैक्ट फंडा यही है, मेन प्रिंसिपल यही है, ठीक है। तो ये left side sliding filament theory मैंने एक्सप्लेन किया है थ्योरेटिकली और राइट साइड डायग्रामेटिकली। अब इसको और अच्छे से एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, मेरे कंटेंट में आपको डायग्राम बहुत ही ज़्यादा मिलने वाले हैं, ठीक है। तो डायग्राम से ही मैं पूरा, पूरे zoology सब्जेक्ट को, इंटायर सिलेबस को एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो उसी तरह अगर मैं एक्सप्लेन कर सकती हूँ तो आप भी कर सकते हैं। तो आइए देखिए, यहाँ देखिए आपका नॉर्मल कंडीशन, सबसे लेफ्ट साइड ये वाला आपका नॉर्मल कंडीशन है। यहाँ पर आपको ये है मायोसिन मोटा वाला रीजन और ये है आपका एक्टिन। यहाँ क्या है, calcium in the sac of sarcoplasmic reticulum, ये एस आर वाला जो रीजन है ये है आपका सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। यहाँ आपका क्या पाया जाता है, यहाँ आपका, अभी मैं जूम करती हूँ, हाँ यहाँ देखिए calcium in the sac of sarcoplasmic reticulum S R. और यहाँ से लेके यहाँ तक का रीजन आपको मैंने पहले ही बताया क्या है, सार्कोमियर।
सार्कोमियर। और इसी सार्कोमियर में ये मोटा वाला पोर्शन आपका मायोसिन है, जिसे हम थिक फिलामेंट कहते हैं, और ये पतला वाला रीजन क्या होता है, एक्टिन, जिन्हें हम थिन फिलामेंट कहते हैं। ये बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन है। जब मसल को कॉन्ट्रैक्ट करना होता है तो क्या होता है, यहाँ से जो आपका एस आर से रिलीज होने लगता है, क्या, कैल्शियम आयन। यहाँ से आपका देख रहे हैं रिलीज ऑफ कैल्शियम आयन होने लगा। यहाँ देखिए चार्जेस की बात करें तो यहाँ आपको दिख रहा है, यहाँ पर प्लस चार्ज, यहाँ पर प्लस चार्ज और ये माइनस चार्ज। अब देखिए, अब इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर में आपका माइनस चार्ज आ गया और नीचे प्लस चार्ज आ गया है, जब कैल्शियम आयन रिलीज होने लगता है। और दूसरा चीज़ क्या है, यहाँ पर आपको मायोसिन तो अपने स्थान पर ही रहता है। मैं क्या मैंने क्या बताया, मोटा आदमी आलसी होता है, एक ही जगह पर रहना पसंद करता है, लेकिन जो एक्टिन है वो पास आ रहा है, और जब एक्टिन पास होता है तो मसल कॉन्ट्रैक्ट करता है, और मसल जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो सार्कोमियर क्या होता है, शॉर्टन होने लगता है। यहाँ देखिए लेफ्ट साइड सार्कोमियर का लेंथ और यहाँ बीच वाले डायग्राम में जब कॉन्ट्रैक्शन होता है तब सार्कोमियर शॉर्टन होने लगता है। बट मैंने अभी आपको बताया length of thick and thin और that is myosin and actin filament do not change. और दूसरा चीज़ क्या होता है, release of calcium from S R and tension develop, और इस वजह से वहाँ पर टेंशन डेवलप होने लगता है। अब जब इसे फिर से रिलैक्स होना है तो चार्जेस देखिए, जो आपको सबसे लेफ्ट साइड नॉर्मल कंडीशन में सेम उसी तरह का चार्ज, प्लस चार्जेस ऊपर है और नीचे अं-, अंदर की ओर माइनस चार्जेस होता है। और अब ये जो कैल्शियम आयन है उसका विड्रॉल होने लगता है, ये फिर से सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में इन होने लगता है। और फिर ये जो डिस्टेंस है आपका सार्कोमियर का वो मेंटेन होता है, ये आपका मायोसिन बिल्कुल वैसे ही होता है और एक्टिन फिर से दूर होने लगता है। यही है calcium pump back into S R and tension, और जो टेंशन था वो आपका डिसअपियर होने लगा। ये एक और डायग्राम की हेल्प से मैंने समझा दिया, आपको जो भी सही लगे या फिर आपके पास टाइम हो, या फिर आप बहुत ही ज़्यादा, जैसे कि मैं अपने टाइम में ग्रेजुएशन और पीजी के टाइम में बहुत ज़्यादा रिटर्न वर्क करती थी, तो इस वजह से प्रैक्टिस करते करते सारे डायग्राम तो बिल्कुल ही मतलब जैसे ही आपको कॉपी मिलेगा आपका हाथ खुद ब खुद चलने लगता है और टाइम भी बहुत कम लगता है। तो इसलिए मेरे मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि दो तीन बार चार बार जितना बार हो सके आप हैंड रिटन प्रैक्टिस कीजिए खुद से डायग्राम का, ताकि आपको एक एक चीज़ कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। अब इसका समरी अगर हम देखना चाहते हैं तो यहाँ देखिए समरी ऑफ मसल एक्टिविटी। तो कॉन्ट्रैक्शन में क्या होता है, during contraction arrival of nerve impulse. जब नर्व इम्पल्स आता है कि ना अब तुमको कॉन्ट्रैक्ट करना है, तब क्या होने लगता है, रिलीज ऑफ कैल्शियम आयन होने लगता है एंड एटीपेज एक्टिवेशन। एटीपेज एज जहाँ भी लगा होता है मीन्स वो टूटना होता है, तो एटीपी टूट कर क्या बना क्या बनता है, एडीपी एंड इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में टूट जाता है। ठीक है, तो जब ये टूटता है तब क्या होता है, आपका ड्यूरिंग कॉन्ट्रैक्शन कॉन्ट्रैक्ट करता है। और जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ये देखिए ये वाला रीजन वही डायग्राम है, बस बेसिक एक बार समझ लीजिए। ये मायोसिन बिल्कुल फिक्स है, यहाँ है एक्टिन, तो ये एक्टिन अब क्या हो गया है, ये पास आ गया है, और ये जो प्लस चार्ज बाहर की ओर था यहाँ अब चेंज होके क्या हो जाता है, माइनस चार्ज। और ये है लेफ्ट साइड आपका रिलैक्सेशन का स्टेज और ये राइट साइड आपका कॉन्ट्रैक्शन का स्टेज। और ड्यूरिंग रिलैक्सेशन क्या होता है, तो रिलैक्सेशन में एटीपेज इनहिबिशन होने लगता है, विड्रॉल ऑफ कैल्शियम होता है और रिक्रिएशन ऑफ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो जाता है। ठीक है, तो फ्लो चार्ट के हेल्प से भी देखिए आपका रिलैक्सेशन में क्या होता है, relaxation, R for relaxation and R for repolarization. तो मेम्ब्रेन का यहाँ पर रिपोलराइजेशन होने लगता है। Calcium C A two plus pump back into sarcoplasmic reticulum, calcium ion back जाने लगता है। अभी मैंने आपको इस वाले डायग्राम में भी शो किया है, यहाँ देखिए ये वाला रिलैक्सेशन में आपका विड्रॉल ऑफ कैल्शियम आयन, ये देखिए विड्रॉल ऑफ कैल्शियम है, ये फिर से कहाँ जा चला जाता है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। और क्या होता है, मायोसिन एटीपेज डिप्रेस्ड और इनहिबिटेड होने लगता है, क्रॉस ब्रिज का फॉर्मेशन होता है, क्रॉस ब्रिज is broken होने लगता है, myosin is pulled back into its resting stage, और अब रेस्टिंग स्टेज में आ जाता है और टेंशन डिसअपियर होता है। ठीक उसी तरह ड्यूरिंग कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, मेम्ब्रेन डीपोलराइजेशन, सी से कॉन्ट्रैक्शन और डी से डीपोलराइजेशन, ए बी सी डी जब हम पढ़ते हैं सी डी याद रहेगा, और आर से रिपोलराइजेशन और आर से रिलैक्सेशन होता है। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। Calcium released from S R, myosin ATPase is activated, cross bridges formed and tension develop. Tension होने लगता है कब, कॉन्ट्रैक्शन में। ये आपका समरी भी हो गया, समरी ऑफ मसल एक्टिविटी। तो इस तरह से जित मैं बहुत ज़्यादा इसको कम्प्लेक्स मैंने नहीं किया है, आप डिफरेंट डिफरेंट जगह पे और भी ज़्यादा मैकेनिज्म पढ़िएगा, लेकिन जो बेसिक फंडा है वो यही है। तो इस तरह से अगर आपको मेरा ये पढ़ाने का तरीका पसंद आता हो तो please like share and subscribe जरूर कर लीजिएगा, और कुछ भी सजेशन देना हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।